नमस्कार दोस्तों, Manoj Cyber Cafe Panipat के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, यदि आपकी property ID में कोई अपडेट होना है, जैसे किसी का नाम गलत हो गया है, जैसे आपकी रजिस्ट्री में नाम किसी और का है और property ID में नाम पुराने लैंड ओनर का नाम आया हुआ है, या किसी का कोई प्लॉट का जो साइज़ है वो ठीक नहीं है, वो गलत है, या आ, कुछ भी है कमर्शियल या रेजिडेंस में कोई अपडेट है, तो उन सभी के लिए मैंने एक पोस्ट बनाई है। उसका लिंक जो है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। उसको ठीक करवाने के लिए आपके कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, आपको क्या करना पड़ेगा, उन सभी की जानकारी मैंने उस लिंक में दे दी है। वहाँ पे आप जो है डायरेक्ट ओपन करके आप खुद देख सकते हैं और फाइल तैयार करने में आपके कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, क्या प्रोसेस रहेगा, मैंने पूरा प्रोसेस जो है उसमें दे दिया है। सभी साथी उसको देख सकते हैं और अपना property ID में कोई भी अपडेट है तो उसके अनुसार आप जो है करवा सकते हैं। और डॉक्यूमेंट इकट्ठे करने के बाद सबसे पहले जो है आप ऑनलाइन भी करवा सकते हैं, लेकिन ऑनलाइन करवाने से पहले मैं सभी साथियों को यही बोलना चाहूँगा कि एक बार अपने डिपार्टमेंट में जाके ज़रूर चेक करवाएं, उसके बाद अपना अगला प्रोसेस आप देखें, वो आपको क्लियर करेंगे आपको ऑनलाइन करवाने की ज़रूरत है या आपका काम ऐसे ही हो जाएगा। तो उसके लिए सभी साथी एक बार पोस्ट को ध्यान से पढ़ें और अपने डिपार्टमेंट में अपने डॉक्यूमेंट लेके जाएं और साथ में जो है वीडियो को लाइक ज़रूर करें। इस तरह की सभी जानकारी आपको यहाँ पे मिलने वाली है। सभी जानकारी के लिए दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।